राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक रानी की दुख भरी कथा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक राजा था, उसके राज्य में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं थी, प्रजा सुखी थी, उस चैन शांति था उसके राज्य में। राज्य भी दूर दूर तक फैला हुआ था, लेकिन राजा के कोई संतान नहीं थी। संतान नहीं होने के कारण राजा ने सात शादियां की। जब पहली रानी से संतान नहीं हुई तो राजा ने दूसरी शादी की, फिर तीसरी की, चौथी की, पांचवी शादी की, छठी शादी की, लेकिन फिर सातवीं शादी की, लेकिन राजा के फिर भी संतान नहीं हुई। अब राजा सातों रानियों में अपनी छोटी रानी से बहुत प्यार करता था। उसे आशा थी कि छोटी रानी से जरूर संतान प्राप्ति होगी। अब राजा इसी चिंता में रहता था कि इतना बड़ा साम्राज्य है, इसका वारिस तो होना चाहिए, मेरे बाद इसे कौन संभालेगा। ऐसे ही एक दिन राजा अपनी सभा में बैठे हुए थे और वे बहुत उदास भी लग रहे थे। तभी वहां पर एक साधु बाबा आए और राजा ने उनको प्रणाम किया और उनको आदर सहित आसन पर बैठाया। तब साधु बाबा से कहने लगे, बाबा बताओ मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? दान पुण्य जो भी आप कहोगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। तब राजा ने कहा कि बाबा आप आराम से बैठिए, और उसने अपने जो द्वारपाल से पानी मंगवाया और साधु बाबा के चरण बड़े प्यार से धोए। इस पर साधु बाबा कहने लगे, राजा साहब आप मुझे बहुत चिंतित लगते हो, क्या कारण है? राजा कहने लगा कि नहीं बाबा, ऐसी कोई बात नहीं है, आप अपना अतिथि सत्कार ग्रहण करें। तब साधु बाबा कहने लगे, जब तक तुम अपनी परेशानी नहीं बताओगे, भोजन तो क्या हम तुम्हारे घर का पानी भी नहीं पिएंगे। राजा सोचने लगे कि चलो ठीक है, जब इन्होंने बोल ही दिया है तो वे कहने लगे कि राज बाबा मेरे सात रानियां हैं, लेकिन मेरे किसी भी रानी से कोई संतान नहीं है। उधर जो छह रानियां थीं वे बड़ी दुष्ट थीं। वे छोटी रानी को बहुत तंग किया करती थीं। छोटी रानी बड़ी सात्विक प्रवृत्ति की थी, वे बहुत ही संस्कारी पूजा पाठ करने वाली थी, कभी भी वे राजा को शिकायत नहीं करती थी, तो इसलिए राजा वैसे भी छोटी रानी को प्यार करता था।
बड़ी रानी हमेशा उसे जो है राजा की नज़रों में गिराने की कोशिश किया करती थी। घर का सारा काम रानी से कराती, उसके साथ दासियों जैसा व्यवहार करती थी। लेकिन छोटी रानी कभी भी बुरा नहीं मानती थी। वह कहती थी, यह तो अपना काम है, और खुशी खुशी कर लेती थी। लेकिन राजा को इस चीज की कोई भनक नहीं थी। अब राजा जो था वह साधु बाबा से जब उसने प्रार्थना की कि बाबा मेरे कोई संतान नहीं है, तो साधु बाबा ने कहा कि ठीक है, तुम कल बाग में जाना और एक पेड़ की डाल पर तुम्हें सात आम लगे हुए दिखाई देंगे। तुम वे सातों आम तोड़ लाना और अपनी सातों रानियों को एक एक आम खिला देना। राजा यह सोचकर बहुत प्रसन्न हुआ। उसने साधु बाबा का आतिथ्य सत्कार ग्रहण किया और उनको अच्छे से भोजन कराया और दान दक्षिणा देकर उन्हें विदा किया। साधु बाबा भी खुशी खुशी वहां से विदा हो गए। अगले दिन सुबह सुबह राजा अपने बगीचे में टहलने के लिए गया। साधु बाबा की बात उसे याद थी। बगीचे में बहुत सारे आम के पेड़ लगे हुए थे। तभी साधु बाबा ने देखा, राजा ने देखा कि जो साधु बाबा ने बताया है ठीक वैसे ही एक आम की पेड़ की डाल पर सात आम लगे हुए हैं। राजा ने वो सातों आम तोड़ लिए और उन्हें घर लेकर आ गया। जब वह राजा उन्हें लेकर महल में आ गया तो उसने सातों रानियों को बोला कि सातों रानी इकट्ठा होकर मेरे पास आओ। छह रानियां तो इकट्ठा होकर आ गईं। जो सातवीं रानी थी वह अपना काम कर रही थी, झाड़ू वगैरह का काम कर रही थी, झाड़ू लगा रही थी। तो कहने लगी कि मेरी थोड़ी सी झाड़ू रह गई है, मैं इसको पूरा करके आती हूँ, इतने आप दीदियों को आम खिलाइए और मेरे हिस्से का आम आप रख दीजिए। अब छह रानियों ने एक एक आम खा लिया। जब राजा ने उस छोटी रानी का आम रखा तो छह रानियां कहने लगी, राजा साहब हमें दे दीजिए, हम छठी रानी का आम उन्हें दे देंगे। लेकिन छह रानियों ने उस छठी रानी, सातवीं रानी का आम जो है काट कर खा लिया। उस सातवीं रानी को उन्हें आम नहीं दिया। अब जब झाड़ू का काम पूरा हो गया तो रानी जो है आई और हाथ वाथ धो के आई और कहने लगी, दीदी मेरा आम मुझे दे दीजिए। इस पर रानियां कहने लगी कि कौन सा आम, तुम्हारा कोई आम नहीं है। तब वह कहने लगी, दीदी जो राजा साहब सबके लिए लेकर आए हैं, मुझे भी मेरा आम दे दीजिए। लेकिन छह की छह रानियां कहने लगी, वह आम तो हमने सबने मिल बांट के खा लिया। अब छोटी रानी बड़ी दुखी हुई, क्योंकि औलाद की चाहत तो सभी को होती है।
तभी वह कहने लगी, अच्छा तो यह बताओ, वे आम की गुठलियां आपने कहाँ डाली हैं? तो वे सब रानियां कहने लगी, आम की गुठलियां कहाँ डाली जाती हैं, वो सब कूड़ेदान में पड़ी हैं। अब छोटी रानी गई और उसने कूड़ेदान से वे गुठलियां निकाली और उनको साफ जल से धोकर और बड़े प्यार के साथ उनको चाट लिया। अब जो राजा था उसकी बारी होती थी, एक दिन बड़ी रानी के पास, एक दिन उससे छोटी रानी के पास, एक दिन उससे छोटी रानी के साथ, ऐसे एक एक दिन और एक एक रात वह एक एक रानी के साथ बिताता था। उस दिन की बारी छोटी रानी की थी। उस दिन राजा छोटी रानी के साथ रात बिताने आया। दोनों पति पत्नी ने आपस में बातें की, प्यार किया और रानी गर्भवती हो गई। रानी छोटी रानी गर्भवती हो गई। तो यह बात जब रानी ने राजा को बताई तो राजा बहुत खुश हुआ कि चलो मेरी किसी रानी से तो संतान होगी। अब राजा रानी से को कोई काम नहीं करने देता था और छह रानियों को सख्त हिदायत दी थी कि वे छोटी रानी से कुछ ना कहें, क्योंकि राजा की नज़र में तो सब था, लेकिन जब छोटी रानी ही कुछ नहीं बोलती थी, वह खुश रहती थी, तो राजा भी कुछ नहीं कहता था। तब रानी छोटी रानी को राजा ने पलंग पर लेटा दिया और कहा कि तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत है तो तुम यहाँ लोगी, तुम्हें कोई भी काम या कुछ भी उल्टा सीधा काम करने की कोई जरूरत नहीं है। राजा रानी ने कहा कि ठीक है। अब तो छह रानियों के जो है बड़ी जलन हुई, उनको तो जो पूछो मत कि छोटी रानी माँ बनने वाली है। एक तो राजा हमारी कदर वैसे ही नहीं करता है और छोटी रानी के संतान हो गई तो राजा हमें तो बिल्कुल नहीं पूछेगा। जो बड़ी रानी थी वह बड़ी दुष्ट थी, वह सो कुछ ना कुछ जुगाड़ लगाने लगी कि इस रानी के बच्चों को पेट में ही मार दिया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो अब वह कुछ ना कुछ उपाय करती, लेकिन हर उपाय में वह फेल हो जाती, क्योंकि उसकी कोई भी चाल कामयाब नहीं हो रही थी। उधर राजा ने रानी से कहा कि मैं एक चैन अपनी कमर में एक घंटी बांध लेता हूँ। राजा ने कहा कि एक घंटा बड़ा सा जो है मैं आपके मैं मतलब कक्ष में बंधवा देता हूँ और उसकी जो चेन है वो मैं अपनी कमर में बांध लेता हूँ। जब भी तुम वह घंटा बजाओगी तो मुझे पता चल जाएगा कि तुम्हें लड़का हुआ है। तो रानी ने कहा कि ठीक है। अब जो धीरे धीरे समय बीत रहा था, धीरे धीरे करते हुए नौ महीने बीत गए।
नौ महीने बीतने के बाद समय अभी मतलब बच्चा हुआ नहीं था तो बड़ी रानी ने सोचा क्यों ना मैं ही घंटा बजा दूं। वह मौका देखकर घंटा बजा देती, जिससे राजा बहुत खुश होता कि चलो मेरे लड़का हुआ है। राजा पूरी प्रजा में मिठाइयाँ बंटवा देता और घर के लिए भी काफी खिलौने वगैरह लेकर आता। लेकिन जब घर आकर उसे पता चलता कि रानी को संतान नहीं हुई है तो उसे बड़ा दुख होता। ऐसा दो तीन बार हुआ। एक बार राजा आया तो वह रानी पर बहुत क्रोधित हुआ कि तुम बार बार घंटे क्यों बजा देती हो जो तुम्हें संतान अभी नहीं हुई है। मैं मिठाइयाँ बंटवा देता हूँ, प्रजा में ऐसे तो मेरी साख गिर जाएगी। तब वह रानी कहती, महाराज इस बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है कि घंटी कौन बजाता है। राजा समझ गया कि यह कोई ना कोई रानी की चाल है, दूसरी रानियां जरूर ऐसा कर सकती हैं। फिर राजा ने कहा कि चलो कोई बात नहीं, ठीक है। अब रानी को कुछ दिन बाद फिर प्रसव पीड़ा शुरू हो गई। वह जो अपनी जो छह सौतनें थीं उनके पास गई और कहने लगी, दीदी मुझे लगता है कि बच्चा पैदा होने वाला है, मुझे बड़ी प्रसव पीड़ा हो रही है, तो मैं क्या करूं? छह की छह रानियां कहने लगी, हमें कुछ नहीं पता है, एक काम करो, जहां जिस कोठे में सामान भरा हुआ है उस कोठे में एक कोने में जाकर बैठ जाओ, तुम्हें बच्चा हो जाएगा। छोटी रानी बड़ी भोली थी, कुछ जानती नहीं थी। वह उस कमरे में चली गई। उसके जब बच्चे हुए तो उसने देखा कि उसके सात बच्चे हुए, सात लड़के और एक लड़की ने जन्म लिया। अब रानी ने बड़ी खुश हुई। तभी बड़ी रानी वहां आई और यह देखकर तो उसके मन पर सांप ही लौट गया कि सात लड़के और एक लड़की हुई है, ये भगवान का कैसा चमत्कार है। तभी उसने उन छह राजकुमार और सातवीं राजकुमारी को वहां से तुरंत उठाया। बच्चे रो रहे थे। तो रानी ने सोचा कि बड़ी दीदी शायद बच्चों को नहलाने धुलाने के लिए ले जा रही हैं। रानी उन बच्चों को देखी थी, लेकिन रानी गई तो देखा कि बाहर तो पहरा सख्त है, इसलिए बच्चों को बाहर लेकर नहीं जा सकती। उसने क्या किया कि जो गमले रखे हुए थे बड़े बड़े सजावट के लिए, उनमें फूल वगैरह उगे हुए थे, तो उसने एक एक बच्चे को गमले की मिट्टी निकाला और गमले के अंदर करके उनको मिट्टी से ऊपर से ढक दिया। उसने सात गमलों में सात राजकुमार और एक गमले में राजकुमारी को ढक दिया। और जहां जो रानी को बच्चे हुए थे वहां सात मेंढक और एक छिपकली लाकर रख दी। रानी बेचारी अपना सो गई थी। उसे तो ये नहीं था कि उसके साथ ऐसा जो है षड्यंत्र किया जा रहा है। वो तो सोची कि बड़ी दीदी बच्चों को लेकर गई है तो उनका ख्याल रखेगी।
और वह सो गई। जब राजा को घंटी बजी तो राजा खुश होकर आया कि मुझे पुत्र हुआ है। लेकिन राजा आया तो रानी कहने लगी, बड़ी रानी, राजा साहब अनर्थ हो गया। राजा साहब कहने लगे कि क्या हो गया? रा, रानी कहने लगी, महाराज जो रानी है आप ही चलकर देख लीजिए, मैं क्या कहूँ, मुझे तो कहने में बड़ी शर्म आती है। रानी गई तो रानी के पास राजा बड़े खुश होकर गए तो कहने लगे, कहाँ है हमारा बच्चा? तब रानी कहने लगी, छोटी रानी, भगवान की असीम अनुकंपा है, भगवान के जो है माया को कोई नहीं जान सकता कि क्या कर दी। भगवान मेरे सात राजकुमार और एक राजकुमारी ने जन्म लिया है। तब राजा साहब कहने लगे कि सात राजकुमारी और एक मतलब सात राजकुमार और एक राजकुमारी ने जन्म लिया है, कहाँ है? तो वह कहने लगी, बड़ी दीदी उन्हें लेकर गई है। तभी छह की छह रानी आ जाती हैं और कहती हैं कि तू पागल हुई है क्या? हम कब तेरे बच्चों को लेकर गए हैं, हमें तो पता ही नहीं है। बड़ी रानी भी कहने लगी, मुझे क्या पता, मैं तो अभी तुम्हारे इस रूम में आई हूँ। तो राजा के नजर जब उधर जाती है, सात मेंढक और एक छिपकली पड़े हुए होते हैं। तो राज बड़ी रानी कहती है, लो जिन्हें यह राजकुमार बता रही है वो तो मेंढक है, और जिसे राजकुमारी बता रही है वो छिपकली है। भला इसको सात राजकुमार और एक राजकुमारी पैदा होते तो पता नहीं चलता आठ बच्चों का तो। लेकिन ये देखिए कितने जो है ये पैदा हुए। अब राजा को बहुत गुस्सा आया, उसने छोटी रानी की एक नहीं सुनी और उसे उल्टा सीधा सुनाने लगे कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता था, तुमने तो जो मेरी नाक कटवा दी, सात मेंढकों को जन्म दिया है, मैं प्रजा में क्या मुंह दिखाऊंगा कि रानी को सात मेंढक हुए हैं। यह सुनकर राजा जो है पैर पटकता वहां से चला गया और उसने आदेश दिया कि जो छोटी रानी है उसे तुरंत महल से निकाल दिया जाए। उसके राजसी वस्त्र उतार लिए गए और उसे एक फटी सी साड़ी देकर महल से निकाल दिया गया। अब बेचारी रानी बड़ी दुखी हुई। वह खूब कहती कि मेरे बच्चे हुए हैं, मैंने उन्हें देखा है, बड़ी रानी उन्हें लेकर गई है, लेकिन वह साबित नहीं कर पाई। अब वह महल से निकल गई। रानी के बड़े दुख भरे दिन आ गए थे। वह अपनी माता रानी को याद करती, प्रभु को याद करती, हे भगवान जैसा मेरे साथ हुआ ऐसा किसी के साथ मत करना। उसकी माँ की ममता तड़पती कि मैंने अपने बच्चों को अपने सीने से भी नहीं लगाया, मेरे बच्चे कहाँ गए। लेकिन जो बड़ी रानी थी वह बड़ी दुष्ट थी, इसलिए उसने उसके बच्चों को गमले में दबा दिया। किसी को इस बात की भनक तक नहीं लगी। छोटी पांच रानियों को भी इस बारे में कुछ पता नहीं था कि बड़ी रानी ने क्या कर दिया है, नहीं तो इसीलिए वह अपनी सच्चाई छोटी रानी साबित नहीं कर पाई। इसलिए छोटी रानी जो पांच रानियां थी उन्होंने भी बड़ी रानी का साथ दिया, क्योंकि वह भी इस बात से अनजान थी कि सात राजकुमार और एक राजकुमारी का जन्म हुआ।
अब बड़ी रानी, जो छोटी रानी थी, वह बेचारी दूसरे नगर में चली गई और वहां लोगों के घरों में झाड़ू बर्तन करने लगी। झाड़ू बर्तन कर कर के वह अपना पेट पालने लगी। उधर जो बड़ी रानी थी, उसने सोचा कि यह रात ज्यादा दिन नहीं छिपा पाऊंगी कि गमले में मैंने बच्चों को दबा दिया है, इसलिए वह मौका देखकर उन गमलों को बगीचे में धरवा दिया और बगीचे से निकाल, गमले से निकाल कर जमीन में खड्डा खोदकर सातों राजकुमार और आठवीं राजकुमारी को दफन कर दिया। अब कुछ दिन बीते, उन बच्चों में से जहां वे दफन थे वह बहुत ही सुंदर फूलों के पेड़ उगाए। जो रानी थी, राजकुमारी थी, वह भी फूल का पेड़ बन गई। अब एक दिन राजा घूमते घूमते उस बगीचे में पहुंचे तो क्या देखते हैं, आज से पहले तो हमारे बगीचे में ऐसे सुंदर फूल नहीं थे। फूल इतना सुंदर था कि सुंदर थे कि पूरा बगीचा उनसे खिल उठा था। राजा जब बगीचे में गया तो राजा को वे फूल बहुत पसंद आए। राजा ने माली से कहा कि माली, ये फूल तोड़कर आप महल में पहुंचा दीजिए, इससे छह की छह रानियां बहुत खुश होंगी और इसकी माला मैं बनाकर अपने गले में पहनूंगा और अपने जो सैया है उस पर भी मैं इनको बिछाऊंगा, सेज सैया पर। तो माली ने कहा कि ठीक है महाराज, मैं यह फूल तोड़कर आपके महल में भिजवा दूंगा। लेकिन जैसे ही माली वह फूल तोड़ने के लिए चला तो जो लड़की थी फूल में वह कहने लगी, भैया भैया माली हमको तोड़ता है, उठो भैया, जागो भैया, माली हमें तोड़ता है, फूल तोड़ता है। तो सातों के सातों फूलों के पेड़ ऊपर उठ गए और जो लड़की थी उसका भी फूल ऊपर उठ गया, लेकिन माली उसको तोड़ नहीं पाया। अब माली बड़ा परेशान हुआ कि अगर मैं फूल तोड़कर नहीं ले गया तो राजा के गुस्से का सामना करना पड़ेगा। माली ने कई बार कोशिश की लेकिन हर बार असफल रहा। अब जो माली दौड़ता दौड़ता महल में पहुंचा और जाकर राजा से कहने लगा, राजा साहब, राजा साहब, पता नहीं बड़ी अनहोनी बात हो गई है, उन फूलों में से आवाज आती है, कहते हैं कि राजा आएगा तो फूल मिलेंगे, नहीं तो मैं फूल तोड़ता हूं तो फूल बहुत ऊंचे उठ जाते हैं। उनमें से एक लड़की और सात लड़कों के बोलने की आवाज आती है। अब राजा यह सुनकर बड़ा अचंभित हुआ। राजा तुरंत महल से जो अपने बगीचे में पहुंचा। उसने देखा तो फिर लड़की बोलती है, फूल भैया जागो जागो, फूल भैया जागो, देखो राजा आ गए हैं, हमारे पिता आ गए हैं। अब राजा जैसे ही फूल तोड़ता है तो वे कहते हैं कि नहीं, इस राजा से फूल नहीं तोड़ेंगे, बड़ी रानी आकर फूल तोड़ेगी। वे राजा से फूल नहीं टूटते हैं, फूल फिर ऊपर उठ जाते हैं। अब राजा बड़ी रानी को बुलवाता है तो बड़ी रानी आती है तो फिर फूल ऊपर उठ जाते हैं। ऐसे करके राजा पूछ छह की छह रानियों को बुलाता है, लेकिन छह की छह रानियों से फूल नहीं टूटते हैं। सबसे लास्ट में जो फूल कहते हैं कि राजा छोटी रानी को बुलवाए तब हम फूल तोड़ेंगे, तोड़ सकते हैं, छोटी रानी हमारी माँ है। अब जो लड़की कहती है कि राजा साहब छोटी लड़की को बुलवा, छोटी रानी को बुलवाएंगे तभी फूल नीचे झुकेंगे। अब राजा अपने सैनिकों को ऑर्डर देता है कि जाइए और छोटी रानी को ढूंढ कर लाइए। अब छोटी रानी को ढूंढने के लिए पूरी सेना इधर उधर निकल जाती है, लेकिन छोटी रानी किसी को नहीं मिलती है। वह बेचारी तो दूसरे नगर में अपने किसी के बर्तन साफ करती, किसी का चूल्हा लीपती, किसी के कपड़े धोती, ऐसे करके अपने फटे हाल जीवन गुजार रही थी, अपना पेट किसी तरह से पाल रही थी। अब जो एक सैनिक था, जब रानी महल छोड़ रही थी तब उस सैनिक ने अपनी एक अंगूठी निकालकर उस रानी को दे दी थी, क्योंकि वह रानी को जानता था कि रानी बड़ी सच्ची और सीधी सादी भोली है, इसमें उसका कोई कसूर नहीं है। लेकिन सैनिक था, उसकी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह राजा के सामने कुछ बोल सके। जब वह सैनिक रानी को ढूंढते ढूंढते उस नगर में पहुंचा तो देखा कि एक बहुत गरीब सी औरत है जो फटे हुए चिथड़े पहने हुई है और दूसरों के घरों में काम कर रही है। लेकिन उसने देखा कि उसके हाथ में वही अंगूठी है जो उस सैनिक ने उसे दी थी। तो वह तुरंत रानी को पहचान गया और रानी को लेकर कहने लगा, रानी साहब चलिए, आपको राजा ने बुलाया। रानी ने साफ आने से इनकार कर दिया, कह दिया जब राजा ने मुझ पर विश्वास ही नहीं किया तो मैं वापस क्यों जाऊंगी। जिनके घरों में काम करती थी वे लोग सोच समझने लगे कि अरे, जब उन्हें सच्चाई पता चली कि ये रानी है तो वे लोग घबरा गए कि हम रानी से कैसा कैसा काम करा रहे थे। लेकिन वह कहने लगी कि आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ये तो मेरा समय था, मेरे पर विपता पड़ी थी तो मैंने ये काम किया, इसमें तुम लोगों का कोई दोष नहीं है। तुम्हारा काम किया तो तुम लोगों ने मुझे खाना भी दिया। अब वे सब लोग राजा को, रानी को समझाने लगे, कहने लगे रानी साहिब आप चले जाइए, क्या पता राजा साहब को बुद्धि आ गई है, उन्हें तुम्हारी सच्चाई का पता चल गया है। जब रानी ने उन्हें सारी बातें बताई थी तो वे लोग सुन रहे थे कि राजा ने मेरे साथ ऐसे किया है। जब सब लोग रानी को समझाने लगे तो रानी जाने के लिए तैयार हो गई। तैयार हो गई। जब रानी उस बाग में पहुंची तो लड़की कहती है जागो भैया जागो भैया, हमारी माँ आ गई है। तो सारे के सारे जो सात पेड़ होते हैं फूलों के और आठवां पेड़ होता है जिसमें राजकुमारी होती है। तो जैसे ही रानी उन फूलों को तोड़ने जाती है तो उनकी डालें बिल्कुल रानी से लिपट जाती हैं। यह देखकर राजा और उसकी छह की छह रानियां और प्रजा बड़ी अचंभित होती है कि ऐसा इनमें क्या है। तब राजा जो है पूछता है कि ये क्या है। जब रानी उन फूलों को तोड़ती है तो तुरंत सातों फूलों में से सात राजकुमार और आठवें फूल से राजकुमारी, छोटे छोटे बच्चे उनमें से निकल आते हैं जो कि थोड़े से बड़े थे। रानी उन सारे बच्चों को गोद में उठा लेती है, अपने सीने से लगा लेती है। वे बच्चे कहते हैं, माँ हम तेरे बच्चे हैं और जो हमारे साथ इस बड़ी रानी ने ऐसा ऐसा किया था, हमें मिट्टी में दाब दिया, खड्डा खोद के दाब दिया, लेकिन तेरी भक्ति के शक्ति के आगे माता रानी की कृपा से और प्रभु की इच्छा से हम मरे नहीं, हमें फूलों में भगवान ने परिवर्तित कर दिया। भगवान हमारा पालन पोषण अंदर ही अंदर कर रहे थे, इसलिए भगवान की जो लीला थी उसे तो कोई नहीं मिटा सकता। अब वह जो रानी रो रो के अपने बच्चों से मिल रही थी, कह रही थी, मेरे लाल, मैंने तो तुम्हें अपनी आंखों से जी भर कर भी नहीं देखा था, मैंने तो तुम्हें कभी अपनी छाती का दूध भी नहीं पिलाया। तो उसके बच्चे कहने लगे, कोई बात नहीं माँ, क्या हो, है तो तू हमारी माँ, जब तुम्हारे साथ इतना बुरा हुआ, हमको मारने की इतनी कोशिश की गई, तो तुम्हारी इसमें क्या गलती है। जब राजा यह सारी बात सुनता है तो तुरंत बड़ी रानी को आगे बुलाता है और उससे सारी बात पूछता है। तब रानी राजा के डर से, कि राजा कहता कि सच सच बताओ, नहीं तो तुम्हें अभी तुम्हारे हाथ पैर काट कर फांसी पर लटका दिया जाएगा। अब बड़ी रानी बहुत डर जाती है, छोटी पांच रानियां भी डर जाती हैं, लेकिन उन्हें इस बारे में कुछ पता नहीं था। अब बड़ी रानी पूरी बात कबूल करती है कि कैसे रानी ने छह राजकुमार और सातवीं आठवीं राजकुमारी को, सात राजकुमार और आठवीं राजकुमारी को जन्म दिया था, जिससे उसे बहुत ज्यादा जलन हुई थी, क्योंकि हमारे ना चाहते हुए भी उसके बच्चे हुए और हमारे नहीं हुए। हमने सोचा कि अब तो राजा हमें बिल्कुल नहीं पूछेगा। जब बड़ी रानी उन्हें सारी बातें बताती है कि कैसे उसने सारे छोटे छोटे बच्चों को गमलों की मिट्टी के नीचे दबा दिया था, फिर उन्हें बगीचे में आकर दबा दिया। पूरी बात सुनने के राजा बाद राजा को इतना गुस्सा आता है कि वह तुरंत रानी को महल से मौत की सजा सुना देता है। लेकिन छोटी रानी आगे आ जाती है और कहती है, नहीं महाराज, मौत की सजा सुनाने से तो इनका जो पाप है एकदम कट जाएगा, इनको मुक्ति मिल जाएगी। इन्हें वही सजा दीजिए जो मुझे दी थी। जैसे मैं तड़पी हूँ, लोगों के काम किए हैं, कैसे दर दर भटकी हूँ। तो राजा जो उससे शाही लिबास उतरवा लेते हैं और एक फटी सी चीथड़े सी साड़ी उसको दे देते हैं पहनने के लिए और उसे राज्य से निकाल दिया जाता है। अब बड़ी रानी दर दर भटकने लगती है। दोस्तों, जैसा उसने किया वैसा उसके सामने आया। छोटी रानी इतनी अच्छी थी तो उसके बच्चों का बाल भी बांका नहीं हुआ। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।